Asslam o alikum and welcome in study corner. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक Article को जिसका नाम है By The Textbook. तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले like my video, subscribe my channel, press the bell icon button रखें इस तरह की जो भी वीडियोस हैं वो आप तक पहुंच जाएं। तो आज का ये जो टॉपिक है By The Textbook, ये एक Article है जो काफ़ी जो है एग्ज़ाम में जो है वो आ जाता है। तो आज हम इसके ऊपर बात करेंगे, इसको एनालाइज़ करेंगे, इस पूरे जो Article है इसको एनालाइज़ करेंगे, इसकी मीनिंग को देखेंगे कि इसके अंदर क्या क्या बात कही गई है और किस चीज़ के बारे में जो है वो बात की गई है। तो आइए हम अपना जो है ये लेक्चर स्टार्ट करते हैं By The Textbook का। चलें जी, तो By The Textbook जो ये Article है ये एक बहुत ही खूबसूरत सा Article है जिसमें बात की गई है textbook के बारे में और गवर्नमेंट के बारे में। ठीक है, कि किस तरीके से textbook जो एक textbook होती है किसी स्टेट की, किसी गवर्नमेंट की, किस तरीके से वो सफ़र करती है। जब भी कोई न्यू गवर्नमेंट आती है वो अपने अपने तरीके से जो है उस textbook को जो है वो सफ़र करवाती है, अपनी जो पॉलिसीज़ हैं वो डाल कर उसे चेंज करवाती है। तो इसमें ओवरऑल जो भी बात की गई है वो सारी की सारी जो है वो textbook के ऊपर जो है वो बात की गई है। अब हम बात करते हैं textbook की। Textbook जो होता है वो किसी भी स्टेट के लिए जो होता है वो बहुत ज़्यादा जो है वो इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि हर जो स्टेट होता है उसके अंदर textbook तो लाजमी होता है और उसके अंदर का जो मटेरियल होता है वो अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट जो है वो चेंज होता रहता है। तो इसलिए जो textbook है वो हमेशा जो है वो सफ़र करता रहता है। अब यहाँ पर जो स्टार्टिंग है इस Article की, उसमें बात की गई है modern concept of textbook की। ठीक है, अब जो पहले सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं फ्रेंच रेवोल्यूशन की, क्योंकि फ्रेंच रेवोल्यूशन एक ऐसा रेवोल्यूशन था यूरोप के अंदर, मतलब पूरी दुनिया के अंदर इसका ऐसा इफ़ेक्ट पड़ा था और हर चीज़ पर इसका ऐसा इफ़ेक्ट पड़ा था कि अब हम जो भी चीज़ पढ़ते हैं उसके अंदर फ्रेंच रेवोल्यूशन जो है वो तो ज़रूर और ज़रूर हम उसे पढ़ते हैं, क्योंकि इसके बगैर तो, इसकी हिस्ट्री के बगैर तो हम कोई चीज़ समझ ही नहीं सकते। तो फ्रेंच रेवोल्यूशन तो आपको पता है कितना बड़ा फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था दुनिया में, और जो है ये 1799 में जो है हुआ था। तो 1799 से पहले, मतलब फ्रेंच रेवोल्यूशन से पहले जो ये हमारा textbook है वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट था। ठीक है, उसकी इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं होती थी textbook की, वो बस जस्ट ऐसे ही textbook जो है वो लिखा करते थे। लेकिन जैसे ही फ्रेंच रेवोल्यूशन का कॉन्सेप्ट आया, उसके आते ही जो हमारा textbook है उसका मॉडर्न कॉन्सेप्ट जो है वो इमर्ज हुआ।
अब पहले के ज़माने में क्या होता था और अभी के ज़माने में की भी ये बात है कि जो भी स्टेट है, किसी भी नेशन का जो भी स्टेट, जो भी नेशन है, उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो यंग जनरेशन को जो है अपने प्रिंसिपल जो हैं उनके बारे में बताया जाए, ठीक है। ये जो फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ, जब ये हुआ तो हमारा एक मॉडर्न कॉन्सेप्ट जो था जो textbook का, वो जो है वो इमर्ज हुआ, होकर आया, जिसने जो है पूरे जो आ, हमारी जो textbook है उसका पूरा जो इंटायर कैरिकुलम है उसे पूरा का पूरा चेंज कर दिया, ठीक है। इससे पहले का जो भी जो भी था जो textbook का कैरिकुलम, लेकिन जब जो है फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ तो उसके होते ही क्या हुआ कि न्यू एजुकेशन सिस्टम जो है वो इंट्रोड्यूस हुआ, जो किसके ऊपर बेस करता था, नेशनलिज्म के ऊपर बेस करता था। मतलब किसी भी नेशन के अंदर जो भी textbook होती हैं, फिर नेशनलिज्म का जो है वो कॉन्सेप्ट आया, ठीक है। तो जैसे ही फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ तो इसके अंदर जो है ये रेवोल्यूशनरी जो गवर्नमेंट थी उसने जो है पूरा का पूरा कैरिकुलम जो है वो चेंज कर दिया और एक नेशनलाइज्ड एजुकेशन सिस्टम जो है उसे इमर्ज किया, ठीक है। यहाँ तक बात आपको समझ आ गई। अब जैसे ही ये जो न्यू सिस्टम ऑफ जो ये एजुकेशन सिस्टम जो है ये चेंज हुआ, उसके साथ साथ क्या हुआ कि हैगमनी की जो है उसका जो है ख़ात्मा हो गया। हैगमनी हम कहते हैं कि कोई भी चर्च जो है जब वो अपने जो है थॉट्स को इंट्रोड्यूस करवाता है, अपनी जो चर्च के ऊपर जो अथॉरिटीज़ होती थी, जब फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ तो ये अथॉरिटीज़ जो हैं ये सारी चेंज हो गई। और फिर क्या हुआ कि जब नेपोलियन जो है जब वो पावर में आया, नेपोलियन के पावर में आने के बाद क्या हुआ कि 1799 में उसको ये रियलाइज़ हुआ कि textbook कितनी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो फिर क्या हुआ कि उसने जो है textbook जो है उसको चेंज किया, सिर्फ लेजिस्टमाइज के रूल के लिए नहीं बल्कि अपने इमेज को प्रोजेक्ट करने के लिए भी ये जो textbook है ये नेपोलियन ने जो है वो फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद जो है वो चेंज किया। तो यहाँ पर सबसे बड़ी जो कंट्रीब्यूशन है वो यहाँ पर नेपोलियन की आती है। तो यहाँ पर हम कुछ जो हैं और भी हम नेपोलियन की कंट्रीब्यूशंस को पढ़ेंगे कि उसने और क्या-क्या किया फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद। अगर हम दूसरा इसका कंट्रीब्यूशन देखें चेंज ऑफ बुक के बाद, कि चेंज बुक के बाद इसने क्या किया, तो नेपोलियन ने क्या किया कि एक जो है लेसन इंट्रोड्यूस करवाया जो कि उस जो कि लॉयल्टी और लव जो इम्पीरियर के बीच का था उनका जो है उनकी इमेज को, उनके सेंस को जो है उसमें क्रिएट, मतलब उसमें इसकी जो है क्रिएशन नज़र आती है। तो ऐसा जो एक उसने जो लेसन है वो इंट्रोड्यूस करवाया था। उसने जो है एक और चीज़ जो है वो इंट्रोड्यूस करवाई जो थी डिफरेंट डिफरेंट textbook, जो कि किससे करती थी, लिंक करती थी गर्ल्स से, ठीक है, एक्सक्लूसिवली फॉर गर्ल्स, वो गर्ल्स के लिए थी। विच एम्फसाइज डोमेस्टिक ड्यूटीज़, जिसमें जो है वो एम्फसाइज क्या कर रही थी, डोमेस्टिक ड्यूटीज़, जो कि आपको पता है लिंक करती हैं गर्ल्स से।
वुमेन से और ओबीडियंस किसके toward toward the father and the husband. तो उसमें जो ये डोमेस्टिक ड्यूटीज़ वगैरह के बारे में जो है वो बात की गई थी, जो ये डिफरेंट डिफरेंट बुक जो इसने इंट्रोड्यूस करवाई थी। देन क्या हुआ कि उसने एक स्पेशल ट्रेनिंग जो है वो इंट्रोड्यूस करवाई फॉर वुमेन जो इन म्यूज़िक और इन डांस में। तो इसका ये भी एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है कि उसने वुमेन ट्रेनिंग जो है वो स्पेशली वुमेन के लिए जो है वो कंट्रीब्यूट करवाई थी इन म्यूज़िक और डांस में। तो इन सब कंट्रीब्यूशन से हमें ये पता चलता है, हम ये सजेस्ट कर सकते हैं कि शायद जो पोस्ट रेवोल्यूशन फ्रेंच सोसाइटी थी, जो पहले की फ्रेंच रेवोल्यूशन से पहले की जो सोसाइटी थी, वो उनके लिए जो एजुकेशन थी लड़कियों के लिए वो जस्ट लिमिटेड लिमिटेड थी। लेकिन जैसे ही फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ, नेपोलियन आया, तो उससे क्या हुआ कि ये लिमिटेशन जो थी वो बढ़ गई, ठीक है, अनलिमिटेड जो हैं वो चीज़ें हो गई। नेपोलियन जो था उसने एक और जो है न्यू मॉडल प्रोवाइड किया था textbook का, जिसमें जो है एक जो है उसके ग्रेट लीडर की जो है इमेज जो है वो उसने प्रोजेक्ट की थी, ठीक है। यहाँ पर दो बहुत बड़े नाम आ रहे हैं यहाँ पर हमारे मुसोलिनी और हिटलर। अब ये दो जो नेम है बहुत बड़े, मुसोलिनी और हिटलर, ये क्या थे कि ये बहुत ज़्यादा जो है इनको जो है इनको जो है एक अज़ीमुल शान जो है टाइटल से जो है वो नवाजा गया था, जो कि यंग जनरेशन के लिए जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंस्पायरेशन थी, ठीक है। तो ये क्या था, इस ये जो प्रैक्टिस थी इस चीज़ की, ये क्या थी, एक चलती रही, ठीक है। This practice continue even today, मतलब आज के दौर में भी ये प्रैक्टिस जो है वो चलती आ रही है in the third world country where there is dictatorship. जहाँ पर भी डिक्टेटरशिप है यहाँ वहाँ पर ये जो चीज़ें हैं ये अभी तक कंटिन्यू होती जा रही हैं। यहाँ पर मैं आपको जो है डिक्टेटरशिप की मीनिंग बताती चलूँ कि डिक्टेटरशिप जो है उसकी मीनिंग होती है आमरियत, मतलब किसी के power, someone have a more power, किसी के पास एब्सोल्यूट पावर हो तो उसे हम डिक्टेटरशिप कहते हैं। तो जब तक जो है डिक्टेटरशिप चल रही थी तब तक जो है ये सारी चीज़ें जो है वो चल रही थी। फिर क्या हुआ कि एक कॉलोनियल गवर्नमेंट जो थी इंडिया की, ठीक है, जो कॉलोनियल गवर्नमेंट इंडिया की थी वो एजुकेशन को as a tool to promote, वो यूज़ करती थी एजुकेशन को एज अ टूल, ठीक है। एक उनके पास ये एक ऐसा हथियार था, एक ऐसा टूल था जो प्रमोट करता था, जो इस्टेब्लिश करता था उन और जो स्ट्रेंथन करता था उनके रूल को। मतलब उन देखें आप इंडिया वालों के लिए ये कितना बड़ा जो है ये चीज़ थी कि वो एजुकेशन को जो है वो यूज़ करते थे अपने रूल को प्रमोट, इस्टेब्लिश और स्ट्रेंथन करने के लिए, ठीक है। The important characteristic of this textbook include, अब इसमें जो इम्पोर्टेंट करेक्टरिस्टिक है इस textbook के, उसमें क्या इंक्लूड होता है, यहाँ पर यहाँ पर इंक्लूड होता है कंडेमनेशन ऑफ इंडियन पास्ट, जिसमें जो है इंडिया के पास्ट के बारे में जो है वो बात की गई है। मतलब कि इंडिया के पास्ट के ऊपर जो है वो यहाँ पर मजम्मत की गई है, उनका ये करेक्टरिस्टिक जो है उनकी बुक्स में जो है वो मौजूद है।
कि इंडियन जो थे वो as a despotic and as a superstition यहाँ पर जो है डेस्पोटिक की जो मीनिंग है वो होती है कि किसी के पास जो है अनलिमिटेड पावर होना, जो दूसरों के ऊपर जो है वो पावर जो है ओवर द पावर जो है वो कर सके अनलिमिटेड पावर उसे हम कहते हैं डेस्पोटिक और सुपरस्टिशन की मीनिंग है खुराफात। तो ये जो चीज़ें थी, ये बताई गई कि भाई ये जो थी मतलब इंडियन के बुक के जो करेक्टरिस्टिक थे वो ये थे कि इंडियन जो थे वो इस तरीके के थे। ठीक है जी? ये तो हुई इंडिया की बात। लेकिन अगर हम बात करें ब्रिटिश की तो जो भी लोग, जो भी ब्रिटिश को जो है मजम्मत, जो भी ब्रिटिश गवर्नमेंट की मजम्मत करते थे तो ब्रिटिश लोग जो थे वो उन्हें जो है वो डिक्लेयर करते थे एज अ ट्रेटर मतलब गद्दार और and their image was distorted और उनकी जो इमेज जो है उन लोगों की वो तोड़ मरोड़ कर जो है वो ब्रिटिश लोग जो है वो रख देते थे। तो ब्रिटिश जो थे वो इस तरीके के लोग थे। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम यहाँ पर एक एग्ज़ाम्पल ले लें कि यहाँ पर हम एग्जांपल ले लेते हैं सिराजुद्दौला एंड टीपू सुल्तान। ये दो कौन थे? ये मुस्लिम थे। ठीक है, उन्होंने क्या किया था? उनको जो है, जो टेक्स्ट बुक उनकी जो थी ब्रिटिश वालों की, उनके अंदर जो है इन दोनों को एज अ मॉन्स्टर जो है वो करार दे, देते थे। जबकि जो इंग्लिश मैन थे वहाँ के, वो जो कंट्रीब्यूट करते थे, जो ब्रिटिश रूल के फाउंडेशन जो है उनमें कंट्रीब्यूट करते थे ब्रिटिश रूल को बनाने के लिए, उनको जो है बहुत ज़्यादा ग्लोरीफाइड जो है वो दिखाया जाता था। तो ये उनकी जो टेक्स्ट बुक थी, उनके अकॉर्डिंग उनकी गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग जो है उनकी बुक में जो है ये चीज़ें जो है दिखाई गई थी, जो कि एम्फोसाइज करता था ये कॉलोनियल रूल जो है वो बहुत ज़्यादा जो है ब्लेसिंग था इंडियन के लिए। ठीक है तो मतलब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर टेक्स्ट बुक जो है वो किस तरीके से सफ़र कर रहा है। मतलब जो गवर्नमेंट जिसकी होगी, उसकी गवर्नमेंट जो है वो अपने तरीके से जो उस टेक्स्ट बुक को जो है वो चेंज करेगी। ठीक है तो ये जो इम्पैक्ट था इस टेक्स्ट बुक का कि किसी भी न्यू एजुकेशन या एजुकेटेड जनरेशन के ऊपर वो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस्ड था बाय इंग्लिश कल्चर मतलब इंग्लिश कल्चर जो था वो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस्ड हुआ था, जो भी न्यू जनरेशन थी। ठीक है, और एंड लुक डाउन और जो अपनी जो उनकी जो ट्रेडिशन थी, जो भी न्यू जनरेशन थी, उनके लिए क्या था, जो इंग्लिश कल्चर था वो बहुत ज़्यादा जो है वो अपवर्ड था और जो अपना ट्रेडिशन वैल्यूज़ थी वो क्या थी डाउनवर्ड थी, उनको डाउनवर्ड की नज़र से जो है वो देखते थे। ये जो माइंड सेट था ये चलता रहा कब तक, जब तक जो है इंग्लिश मैन की जो है वो डिपार्चर नहीं हो गई। ठीक है, these will still जो है people today, there will there are still people today, यहाँ पर अभी तक आज तक ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि नॉस्टैल्जिक हैं, जो कि उस कॉलोनियल टाइम को जो है और जो है उस रिमेंबर करते हैं कि ये एक आइडियल पीरियड था इंडियन हिस्ट्री के अंदर। तो ऐसे लोग जो हैं वो आज भी जो हैं वो मौजूद हैं। लेकिन जैसे ही डीकोलोनाइजेशन हुई, ठीक है, ये तो अभी कॉलोनियल हम सिस्टम पढ़ रहे थे, लेकिन जैसे ही डीकोलोनाइजेशन शुरू हुई।
डीकोलोनाइजेशन का मतलब होता है कि कॉलोनीज़ का जो है आपस में जो है चेंज होना, टूट टूट जाना। तो जैसे ही भाई ये डीकोलोनाइजेशन होती है और जो है वो एशिया और अफ्रीका जैसे बड़े बड़े जो स्टेट हैं वो इमर्ज होना शुरू होते हैं तो उसी तरीके से क्या होता है कि न्यू टेक्स्ट बुक जो होती हैं उसे जो है न्यू तरीके से जो है वो लिखा जाता है, जो कि उनकी एस्पिरेशन और न्यू नेशन को जो है उनकी फुलफिलमेंट जो जो भी उनकी चीज़ें होती हैं उनके अंदर जो है वो डाला जाता है उन टेक्स्ट बुक के अंदर। The glory of the past जो भी ग्लोरी थी, जो भी चीज़ें थी पास्ट की, वो क्या की जाती हैं, वो रेस्ट्रिक्टेड कर कर जाते हैं। And those who was fought और वो लोग जो कि लड़ते हैं अगेंस्ट कॉलोनियल पावर के, उन्हें क्या कर, कर दिया जाता है, उन्हें यूलोगाइज्ड जो है वो किया जाता है। यूलोगाइज्ड का मतलब है उनकी तारीफ़ की जाती है, जो कॉलोनियल पावर के जो हैं उनके अगेंस्ट जो है वो लड़ते हैं। ठीक है, ये जो फिगर यहाँ पर अगर हम एक फिगर देखें कि founding father become a hero, अगर यहाँ पर हम देखें कि फादर जो है वो एक हीरो बन जाता है, जो एक अनचैलेंज लीडर होता है। लेकिन when their country went through different political system, जब वो डिफरेंट पॉलिटिकल सिस्टम में जो है वो चली जाती है तो उसके रिज़ल्ट में क्या होता है कि अगेन क्या होता है, टेक्स्ट बुक जो है वो दोबारा सफ़र करती है। ठीक है, इन केस ऑफ डिक्टेटरशिप, अब डिक्टेटरशिप जो होती है, जिन मैंने आपको बताया कि जो आमरियत होती है उसमें क्या होता है, जो पॉलिसीज़ होती हैं डिक्टेटर की, जो भी डिक्टेटर होता है, जो जिसके पास भी पावर होता है, उसकी जो पॉलिसीज़ होती हैं वो सपोर्टेड की जाती हैं उस बुक के अंदर, एंड वो एडमायर किया जाता है कि एज अ लीडर है। ठीक है, भले ही वो डिलीवर करे nation from a chaos and disorder, भले वो उसका नेशन जो है डिसऑर्डर और कॉस में, लेकिन वो अपनी टेक्स्ट बुक में क्या करता है कि अपनी जो तारीफ़ है ये सिर्फ जो है वो लिखता है। पर क्या होता है कि with the change of the government, जैसे ही गवर्नमेंट जो है वो चेंज होती है तो text book always had a change to content in a favour of new regime and its leader. तो क्या होता है कि जैसे ही गवर्नमेंट चेंज होती है तो टेक्स्ट बुक का जो इंटायर जितना भी कैरिकुलम है वो चेंज होता जाता है उसकी अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट, जो उनके लीडर होते हैं उनके गवर्नमेंट के फेवर में जो है वो टेक्स्ट बुक जो है वो चेंज जो है होती है। अगर हम बात करें यहाँ पर इंडिया की, ठीक है, तो जब इंडिया में जो है बी जे पी रूल आया तो उस रूल में क्या हुआ कि टेक्स्ट बुक जो थी वो री रिटन की गई। ठीक है, जबकि टेक्स्ट बुक जो है वो जो लिखी गई थी, यहाँ पर तीन नाम मैं आपको बताते चलूँ, रोमिला थापर और बिपिन चंद्रा और ए आर शर्मा, ये तीन जो लोग थे इन्होंने जो बुक लिखी थी जो है उनकी जो बुक है उनको जो है बैन बैन जो है वो कर दिया गया। बीजेपी रूल के अंदर जो इन तीनों की जो बुक थी उनको बैन कर दिया गया। क्यों? क्योंकि उनके जो बुक थी उनके अंदर हॉनेस्टी थी, उनके अंदर सेक्युलर अप्रोच था और वो लिबरल थे, तो इसलिए जो बीजेपी जो थी उनने जो है इसको जो है वो चेंज कर दिया गया। लेकिन जैसे ही न्यू जो है वो आ, हमारी जो है वो आई गवर्नमेंट, तो उनमें क्या हुआ कि टेक्स्ट बुक जो है वो दोबारा से रिटर्न की गई और जो जो न्यू गवर्नमेंट में जो टेक्स्ट बुक थी वो चेंज होकर जो है वो वो प्रिपेयर की गई by the National Council of Education and Research and Training. ठीक है, यहाँ पर जो है मैं आपको बताऊँ, यहाँ पर जो है मैंने शॉर्ट फॉर्म लिखा है N S C R T, लेकिन इसका फुल फॉर्म जो है वो है National Education of Council Education Research and Training. इसका जो फुल फॉर्म है ये है। तो इसके अकॉर्डिंग जो है वो न्यू जो है वो किताबें जो है लिखी गई, जो कि बहुत ज़्यादा एक्सीलेंट थी उस टाइम की, जो अभी भी चल रही हैं। इसके अकॉर्डिंग जो भी बुक्स लिखी गई हैं वो बहुत ज़्यादा एक्सीलेंट हैं और उन वो जितनी भी हैं उनमें कोई ऐसा हेट मटीरियल नहीं है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है, कोई ऐसा नहीं है। सिर्फ क्या है उनमें जो है वो एक लिबरल जो है उसमें सेक्युलर जो आउटलुक होता है, तो वो बहुत ज़्यादा जो है प्योर और जो है अच्छी किताबें जो हैं जो National Council of Education on Research and Training के अकॉर्डिंग जो है वो लिखी गई हैं। ठीक है, लेकिन इन अ डेमोक्रेटिक, अगर कोई आ, मुल्क जो है वो डेमोक्रेटिक है, ठीक है, कोई मुल्क मल्टी रिलीजियस है या फिर मल्टी कल्चरल सोसाइटी है, वहाँ ये जहाँ पर भी ये चीज़ें हैं मल्टी, वहाँ पर क्या होता है कि कोई भी एक सिंगल आइडियोलॉजी को प्रेजेंट करना बहुत ही ज़्यादा जो है वो डिफ़िकल्ट होता है। अगर हम इंडिया की बात यहाँ पर ले लें तो वहाँ का जो एजुकेशनलिस्ट जो होते हैं वो इस कंक्लूजन के ऊपर पहुँचे हैं कि textbook जो है वो उनको जो है कल्चरल और सोशल वैल्यूज़ जो हैं उनकी वो जो है वो प्रेजेंट करती हैं। मतलब कोई भी जो textbook होती है वो अपने कल्चर, अपने सोशल वैल्यूज़ जो हैं किसी भी सोसाइटी की वो जो हैं वो प्रेजेंट करती हैं। और इंडियन सोसाइटी की तो जो है यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम इंडिया सोसाइटी की बात करें तो इंडियन सोसाइटी की जो भी कल्चरल सोशल वैल्यूज़ हैं उनको जो textbook हैं वो क्या करती हैं, जो है रिप्रेजेंट करती हैं विदाउट एनी प्रेजुडाइज। ठीक है, तो यहाँ पर जो है इतनी बात आपको समझ में आई। नेक्स्ट हम चलते हैं पाकिस्तान की तरफ। अब हमने जो है बीजेपी इंडिया की, फ्रेंच रेवोल्यूशन की, यूरोप की, सब की बातें कर ली, ब्रिटिश की भी बात कर ली। अब हम आते हैं पाकिस्तान के ऊपर। अब अपने मुल्क के ऊपर आते हैं कि हमारे इधर क्या होता है। पाकि इन पाकिस्तान, पाकिस्तान में जो केस होता है इस चीज़ का वो क्या होता है, कोई डिफरेंट होता है। ठीक है, कैसे कि चेंज ऑफ जो textbook, जो पाकिस्तान में जब फर्स्ट टाइम जो चेंज हुई textbook, वो चेंज की अयूब खान ने जब वो पावर में आया और उसने जो है वो इम्प्लीमेंट की एक न्यू एजुकेशनल पॉलिसी जो 1962 में जो है ये पॉलिसी जो है वो इम्प्लीमेंट की गई। मतलब फर्स्ट टाइम जो हमारी बुक चेंज हुई थी पाकिस्तान में वो अयूब खान ने की थी 1962। ये जो textbook था इसने जो है इंटरेस्ट, मतलब एवरी हर गवर्नमेंट का जो इंटरेस्ट है वो चेंज कर दिया। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि मेजर चेंज जो हमारी गवर्नमेंट में हुआ, हमारे पाकिस्तान में हुआ, वो आया ज़िया, वो आया ज़ियाउल हक की पॉलिसी के साथ, जो कि पॉलिसी थी पॉलिसी ऑफ इस्लामी इस्लामिज़ेशन, मतलब इस्लाम की जो पॉलिसी है उसके तहत जो है बुक्स को लिखना शुरू किया, जो कम्प्लीटली जिसने ट्रांसफॉर्म कर दिया होल कैरिकुलम को, पूरे कैरिकुलम को जो है इसने जो है वो चेंज करके रख दिया। क्योंकि किसी भी textbook को डेवलप करना एक काफ़ी संजीदा जो है जो मसला होता है किसी भी नेशन के लिए, ठीक है। क्योंकि जब भी हम अगर किसी नेशन की बात की की जाए, किसी स्टेट की बात की जाए, तो क्या होता है कि हर स्टेट हर नेशन में क्या होता है कि एक बुक जो है उसे हम प्रोड्यूस करते हैं। कैसे? इस तरीके से कि उसके अंदर सिर्फ़ और सिर्फ जो है हम एक सिलेक्टिव जो इन्फॉर्मेशन है वो हम रखते हैं स्टूडेंट के लिए, और बाकी के जो भी जो भी फैक्ट होते हैं उनको क्या कर देते हैं, हम हाइड कर देते हैं। जो कि सपोज़ हम अगर करें कि वो क्या होता है कि वो पूरे करेक्टर अगर हम उसको ज़ाहिर कर दें उन सच को, उन फैक्ट को, तो वो क्या होता है कि उससे जो है पूरे करेक्टर जो नेशन का जो करेक्टर होता है उसको डैमेजिंग जो है उसका आ, मसला हो जाता है। तो इसलिए क्या होता है कि कोई भी नेशन जो होता है वो अपनी बुक्स जो है अपने जो हीरोज़ हैं उनको लिख देते हैं, जो जो चीज़ें मतलब जो जो उनको अच्छी लगती है, जो जो उनकी सिलेक्टिव इन्फॉर्मेशन है वो उन चीज़ों को रख देते हैं और बाकी की जो भी फैक्ट वगैरह उनको क्या कर देते हैं, छुपा देते हैं। तो textbook जो होती है वो सिर्फ़ और सिर्फ जो होती है वो महदूद होती है। जिस तरह अगर हम बात करें यूरोपियन पावर की, तो उन्होंने जो है वो कॉलोनाइज़ किया था एशियन अफ्रीका को, कंट्रीज़ को, तो वो जो है वो textbook जो है उनके अंदर क्या है उनको बिल्कुल जो है साइलेंटली जो है वो रखा गया है। क्यों? Because of their crime they committed in occupied countries. तो अपने क्राइम की वजह से और अपनी कंट्रीज़ के ऊपर उन्होंने किया, उनकी वजह से क्या है कि उनको साइलेंट जो है वो रखा गया है। अब इसी तरीके से हम दूसरी कंट्रीज़ की बात भी कर लेते हैं कि अगर हम बात करें यहाँ पर चाइना और कोरिया की, ठीक है। चाइना और कोरिया में क्या हुआ कि उन्होंने क्या किया कि उन्होंने कंटिन्यू जो है वो प्रोटेस्ट किया जापान के लिए, ठीक है। जापान में क्या था कि एक जो है वार क्राइम वगैरह हुआ करते थे, तो वहाँ पर क्या किया चाइना और कोरिया ने जो है वो बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट किया वहाँ पर, और इस वजह से क्या है कि वो जो उनका नाम जो है वो मेंशन है textbook के अंदर। अगर हम अगर हम फ़लस्तीन की और इसराइल की बात करें तो उन्होंने भी एक जो है अपना डिफरेंट ओपिनियन जो है वो मेंटेन किया है। एक ही इवेंट के ऊपर जो उन्होंने बात की और उनके ऊपर डिफरेंट जो है अपना ओपिनियन जो है वो वहाँ पर दिखाया है किसी भी textbook के अंदर। अगर हम पाकिस्तान की बात करें, इन केस ऑफ पाकिस्तान, तो हम जो है वो इग्नोर कर देते हैं फॉर्मर ईस्ट पाकिस्तान के क्राइसिस को, ठीक है जी। तो हम जो है इन चीज़ों को जो है वो कर देते हैं विदाउट एनी जो है यहाँ पर कंपक्शन। कंपक्शन की यहाँ पर मीनिंग होती है कि a feeling of deep regret, अगर कोई डीप रिग्रेट किया जाए तो उसको जो है हम इग्नोर कर देते हैं। तो textbook जो है वो प्ले करता है एक important role for shaping mind of young human. किसी भी यंग ह्यूमन जो होते हैं उनके माइंड को शेप करने के लिए क्या होता है कि ये काफ़ी ज़्यादा जो है वो एक इम्पॉर्टेंट जो है वो चीज़ होती है क्या हमारा जो है वो textbook.
लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्या है कि मेजोरिटी, हमारे यहाँ पर जो मेजोरिटी है उन लोगों के पास तो टाइम ही नहीं है जो है बुक्स पढ़ने का, ठीक है। वो क्या करते हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ जो उन्हें बुक्स दी जाती हैं पढ़ने के लिए, जो उन्हें टास्क दिया जाता है सिर्फ वही करते हैं और जो है इन जो सच होता है उनको इन्वेस्टिगेट नहीं कर पाते हैं। तो उनकी जो नॉलेज होती है वो क्या होती है, सिर्फ़ और सिर्फ जो है बुक तक जो है वो कन्फाइंड होती है, सिर्फ बुक तक जो है महदूद होती है। तो इस वजह से क्या है कि टेक्स्ट बुक जो है वो क्या करता है, वो डिसॉर्टेड वर्जन जो है वो जो है प्रेजेंट करता है किसी भी स्टूडेंट के लिए। और क्या होता है कि ये जो डिसॉर्टेड जो है वर्जन होता है ये स्टूडेंट के माइंड में जो है वो रहता है पूरी ज़िंदगी के लिए। मतलब एक तो वो जो है अपने फैक्ट को इन्वेस्टिगेट नहीं करते हैं और जो है अपनी ही जो है सिर्फ अपने बुक तक जो है महदूद रहते हैं और अपनी बुक से बाहर नहीं निकलते और फिर जो ये सारा जो चीज़ें होती हैं इनके माइंड में जो है सालों साल और अपनी पूरी ज़िंदगी तक रहती हैं। अगर हम जॉन स्टुअर्ट मिल, एक बहुत बड़ा नाम है, अगर हम इसकी बात करें तो इस ये एक फ़िलासफ़र था, ठीक है। इसने आर्ग्यू किया कि एजुकेशन जो है उसे फ्री करना चाहिए स्टेट से, स्टेट कंट्रोल से जो है should be free from state control, for only then it can produce a liberal and enlightened generation. जब हम इसे स्टेट से फ्री कर देंगे तभी क्या होगा कि ये एक लिबरल और जो जनरेशन को जो है वो इनलाइट करेगा। तो ये सच बात है कि एजुकेशन जो है under the under an ideological state, किसी भी आइडियोलॉजिकल स्टेट के नीचे जो भी एजुकेशन होती है वो क्या होती है, हमेशा डैमेज होती है। आपको पता है कि हर स्टेट में, खासकर पाकिस्तान में जो एजुकेशन है वो कितनी ज़्यादा डैमेज हो रही है। यहाँ पर जो भी आता है यहाँ पर अपने जो है कार्रवाइयाँ करता है, अपनी चीज़ें करता है और अपने तरीके से जो है उस चीज़ को जो है वो चलाता है। तो एजुकेशन जो है हमेशा जो है हर आइडियोलॉजिकल जो भी स्टेट है उसके नीचे क्या होती है कि डैमेज होती है। और in either case it produce an ignorant, या तो वो इग्नोरेंट जो है जो है प्रोड्यूस करती है या तो वो नैरोअर माइंड जो है वो प्रोड्यूस करती है किसी भी एजुकेटेड यूथ के लिए। तो यहाँ पर जो है ओवरऑल जो है मैंने यहाँ पर बात की है टेक्स्ट बुक की और यहाँ पर ओवरऑल बात की गई है गवर्नमेंट की। तो यहाँ पर किस तरीके, इसका जो थीम ही जो है वो ये है कि किस तरीके से जो है एक गवर्नमेंट जो है वो अपने अपने तरीके से अपने अपने आइडियोलॉजी से जो है वो चेंज करती है टेक्स्ट बुक को। मतलब टेक्स्ट बुक जो है वो हमेशा क्या होता है, सफ़र करता है, भले कुछ भी हो, कोई भी गवर्नमेंट आए, हर गवर्नमेंट अपने अपने तरीके से उस टेक्स्ट बुक को जो है वो लिखती है। तो ये सारी बात जो है इस हमने आज की इस आर्टिकल में जो है देखी है। तो मैंने आज इस आर्टिकल को बहुत ही ज़्यादा डिटेल में जो है आपको जो है मैंने समझा दिया है। मुझे पता है कि आपको जो है अब कोई भी कन्फ्यूजन नहीं होगी। अगर कभी भी ये आपके पास आ जाता है कोई भी ऐसा आर्टिकल तो आप जो है उसे ईज़िली जो है लिख लेंगे। तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको जो है ये चीज़ समझ आई या नहीं, और अगर आपको नहीं आई तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। तब तक कि मुझे इजाज़त दीजिए। थैंक यू सो मच. अल्लाह हाफिज़।